ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
आकाशवाणी का एफएम गोल्ड चैनल सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज के साथ आप सभी जुड़े हुए हैं। साथियों, कार्यक्रम किसान की बात में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं हूं आपके साथ आरती।
और मैं हूं रजनीश।
जी हाँ, बिल्कुल लेकर आए हैं एक बार फिर से आपके लिए एक समसामयिक विषय, जिससे सुनकर, जिसे सुनने के बाद आप अपनी खेतीबाड़ी में ज़रूर कुछ ना कुछ बेहतरीन और उसको बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए विषय बता देते हैं जल्दी से आपको। आज हम बात करेंगे खरीफ फसलों में खरपतवार प्रबंधन आप किस तरह से कर सकते हैं, और हमारे जो विशेषज्ञ हैं
विशेषज्ञ हैं डॉक्टर विपिन कुमार, जो कि सस्य वैज्ञानिक हैं जल प्रौद्योगिकी केंद्र में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में। तो डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन।
धन्यवाद।
और साथ ही जैसा कि आप जानते हैं ये फ़ोन इन कार्यक्रम होता है, तो आप बिल्कुल अपनी जो भी प्रश्न है आज के विषय से जुड़े हुए आप पूछ सकते हैं। आपको फ़ोन नंबर बता देते हैं हम, दिल्ली का एसटीडी कोड शून्य एक एक ये डायल करें। इसके बाद नंबर है हमारा दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक। इसके अलावा एक और फ़ोन लाइन है दो तीन चार दो एक शून्य आठ तीन। इस पे आप कॉल कर सकते हैं और जब तक आपके फ़ोन कॉल्स आते हैं, आपकी जिज्ञासा हम तक पहुंचती है, डॉक्टर साहब तक पहुंचती है, हम कार्यक्रम को अपने प्रश्नों के माध्यम से शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, जैसे कि बात हुई कि खरीफ फसलों में खरपतवार प्रबंधन, खरपतवार जैसे कि हमारे किसान मित्र भी जानते हैं, हम भी काफ़ी समय से कार्यक्रमों के माध्यम से हम भी जानते आए हैं कि एक ऐसी चीज़ है जो फसलों को कहीं ना कहीं बहुत प्रभावित करती है, बर्बाद करती है। तो अगर देखें कि किस हद तक जो है खरपतवार किसी फसल को प्रभावित कर सकती है, अगर परसेंटेज में जानना चाहे या एक आंकलन करना चाहे कि कितना ये नुकसान करती है हमारी फसलों को, तो हमारे किसान मित्र भी सोचेंगे ना कि हाँ, खरपतवार प्रबंधन कितना ज़रूरी, कितना महत्वपूर्ण है ही आखिर। जी।
हाँ, तो पहले बता दूं, जिस तरह से ये खरपतवार भी एक तरह का पेस्ट है। हम जब पेस्ट की बात करते हैं, जैसे कि कीड़े होते हैं, रोग हो लगता है, उसी तरह खरपतवार भी एक तरह का पेस्ट है।
हम्म हम्म
और ये जो आपने कहा परसेंटेज की बात,
जी।
हम्म
तो अगर हम देखें अमूमन पूरा जैसे, तो लगभग में 35 से सैंतीस परसेंट, छत्तीस परसेंट के करीबन जो पूरे पेस्ट से हमारे यहाँ पेस्ट से पूरे इंडिया में जो एक मान रिसर्च से फाइंड आउट किया गया है कि अगर पेस्टों के द्वारा नुकसान होता है तो उनमें भागीदारी देखेंगे आप इस खरपतवार का इसका कहीं बहुत ज़्यादा है 35 टू 36 परसेंट तक ये फसलों को नुकसान करता है।
जी। फसल जी। जी। जी जी। हम्म हम्म जी। जी जी।
कहीं कहीं तो ये भी देखा जाता है कि 80 से 90 परसेंट तक के क्रॉप को भी फेल करवा देता है।
हम्म हम्म।
जैसे हम बात करें आजकल जैसे धान की खेती है, बहुत से लोग जो है डायरेक्ट सीडेड राइस सीधी बुआई करते हैं धान की,
जी जी।
हम्म,
और जिन जगहों पर जहाँ पर भूमि ऊपर है, पानी कम लग पाती है, तो वैसे जगहों पर खरीफ में स्पेशली बहुत ज़्यादा खरपतवार का प्रकोप होता है और ये देखा गया है कि करीबन 80 से 90 परसेंट तक भी नुकसान पाया गया है।
जी।
जी, तो साथियों 80 से 90 परसेंट तक नुकसान हो सकता है, यानी कि जो आज का विषय है हमारा खरीफ फसलों में खरपतवार प्रबंधन, तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप इसको अच्छे से सुने, जानें और जो थोड़ा बहुत कहीं चूक आपसे हो जाती है रजनीश, तो उसको बहुत ध्यान देकर आज आप उसको सुधार लें ताकि आपकी जो फसल है इतना बड़ा नुकसान होने से कम से कम बच जाए।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल सही कहा आपने। और देखिए जो बात की खरपतवार की, और ये बड़े ही इसको अवांछित पौधे भी कहते हैं जो दूसरों के पोषक तत्व ले लेता है। तो डॉक्टर साहब सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि खरपतवार होते क्या हैं और किस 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 तरह के होते हैं खरपतवार।
हाँ, तो जैसे खरपतवार हम कभी-कभी क्या होता है कि जो हम एक जो ट्रेडिशनल देखते हैं उन्हीं को खरपतवार बोल देते हैं। अमूमन खरपतवार हम उन्हें ही बोलेंगे जो आपके इच्छा विरुद्ध, मतलब विपरीत,
हम्म हम्म। जी जी।
हम्म
आपकी स्थान पर और आपके उस समय में फसल के साथ, मान लीजिए आप कोई फसल उगा रहे हैं, उसके विपरीत मतलब उसके अलावा उस स्थान पर और उस समय अगर पाया जाता है तो कोई भी वनस्पति वो आपका खरपतवार होती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
हम्म
अभी जैसे धान का फसल है ना, तो धान में ये भी देखा जाता है कि धान के जो पहले के सीड हैं, जिसको वॉलंटियर प्लांट्स उग जाते हैं, जो पहले जो वो आपने मान लीजिए कोई वैरायटी लगाई है, एक पार्टिकुलर वैरायटी लगाई है, तो अभी देखेंगे बहुत से किसानों के खेतों में ये भी पाया जाता है कि वो जो पहले के धान के जो सीड थे वो भी जर्मिनेट कर जाते हैं और वो भी अवांछनीय हैं, तो उनको भी हम वीड के कैटेगरी में ही लाते हैं, वो भी खरपतवार के ही कैटेगरी में आते हैं।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
ऐसा कि नहीं कि वो धान ही है, ठीक है, तो वो भी खरपतवार है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो हमें समझ लेना चाहिए, चाहे वो आपकी जो इच्छा है उसके विपरीत कोई भी वनस्पति अगर आपके खेत में है तो वो एक तरह से खरपतवार ही है।
हम्म हम्म जी।
और आरती, मुझे लगता है कि एक कॉलर हमारे साथ जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, आइए इन्हें भी ले लेते हैं।
हाँ हाँ। जी, फ़िलहाल वो मुझे लग रहा है लाइन फ़िलहाल कट चुकी है।
जी।
आ, कोई बात नहीं, अभी वापस से जुड़ेंगे तो हम ज़रूर उनको शामिल करेंगे। डॉक्टर साहब, एक चीज़ और जानना चाहती हूँ मैं कि आपने कहा कि कोई भी वनस्पति, हम किसी भी फसल को लगा रहे हैं, लेकिन इसके अलावा अगर हमारी कोई उसमें दिख रहा है तो वो खरपतवार है, जो कि हमारी उस मेन मुख्य फसल की जो है पोषण ले ले रहा है।
हम्म। मुख्य फसल जो आपके जो आपके इंटरेस्ट के विपरीत उस जगह को और उस समय को ऑक्यूपाई करके रखता है, वो मतलब आपका है।
जी। हम्म हम्म। जी। वो एक प्रश्न ये भी खरपतवार, क्योंकि सुनने में तो लग रहा है कि भाई पोषण भी ले ले रहा है, हर तरह से उसको नुकसान ही कर रहा है, तो क्या इस खरपतवार नुकसानदायक ही होते हैं या कुछ इनके कुछ फायदे हो सकते हैं या होते हैं, कुछ ऐसे होती हुई प्रजाति इनकी?
देखिए क्या है कि वैसे खरपतवार अगर हम फसल उगाने की दृष्टि से देखते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा केसों में ये एक तरह से नुकसानदायक ही हैं,
जी। जी।
हम्म।
ठीक है। नो डाउट हर खरपतवार में कुछ न कुछ इसकी बहुत सी जगहों में पाई गई है कि मेडिसिनल वैल्यूज़ होती हैं जिनको, लेकिन वो अलग चीज़ है, ठीक है।
जी। जी जी।
हम किसान के लिए क्या होता है, डायरेक्ट इंटरेस्ट क्या होता है कि हमारे बोए गए पौधों के साथ कोई दूसरा पौधा ना उगे, क्योंकि वो उसके साथ कंपटीशन करेगा, ठीक है।
जी। ना। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए इस दृष्टि से अगर देखें तो उतना फायदेमंद किसानों के लिए नहीं है।
जी। और अगर चारा फसलें बोई जा रही तो उसमें भी अगर कहीं किसी तरह के खरपतवार आ जाते तो उस उस स्थिति
आ, चारा फसलों की अगर हम बात करें तो जैसे चारा में मेनली हमें उन वीड का ध्यान देना है जिनमें थोड़े सी टॉक्सिसिटी, उनके उगने से चारे की क्वालिटी में कोई डिटीरिएशन ना हो।
हम्म हम्म।
वैसे तो है वनस्पति, अगर मान ले हम बात करें अगर दूब घास है तो दूब घास तो कोई दिक्कत नहीं करेगा चारा के लिए, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन अगर कोई ऐसा जो कांटेदार वाली वीड है, अब वो अगर आ गई तो वो चारे में नुकसान करेगी।
हाँ हाँ। जी। जी जी। वो नुकसान बिल्कुल। हम्म हम्म।
इसी तरह से कुछ ऐसे सीड्स होते हैं जो आ, उनके जिनमें कुछ केमिकल्स होते हैं जो कि जानवरों को कभी-कभी नुकसान पहुंचा देते हैं।
हम्म।
तो हमें इस ध्यान देना है कि वैसे वनस्पति उस चारे वाली भी फसल में ना हो।
जी जी जी।
तो कोशिश यही करें कि आप जिस चारे की फसल लगा रहे हैं कोशिश करें उन्हीं को रहने दें, क्योंकि वो ऑलरेडी आप चारे के लिए लगा रहे हैं तो वो इतनी वनस्पति आपकी होगी कि ही कि आपको वीड की जरूरत नहीं।
जी।
अगर कोई अनुवांशिक लगता है तो आप उसको निकाल ही दें, मेरा मानना यही होगा, क्योंकि वो कहीं ना कहीं जाके आपकी क्वालिटी को नुकसान ही पहुंचाएगा।
हम्म हम्म। जी। जी डॉक्टर साहब।
इस बीच हमारे साथ एक कॉलर जुड़ रहे हैं, आइए उन्हें ले लेते हैं।
हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार सर।
पूछिए।
मेरी कम से कम पैंसठ साल उम्र है जी।
जी।
खरपतवार जितनी इस साल आया है ना, ऐसा कभी नहीं देखा।
हम्म।
और जो नकली घास है फ़सल में, जो चौड़ी पत्ती वाले तो मर जाते हैं दवाई से, और जो नकुली वाली है हज़ार रुपए की डाल दी और फिर भी वो मतलब है कुछ दबा पर फिर भी वो बारिश होते पूरा हो गया।
हम्म हम्म।
इतना नुकसान कर दिया, नु समझो कि पचास परसेंट तो है ही है।
देखिए देखिए जैसे आप कह रहे हैं ना कि इस बार खरपतवार ज़्यादा आया, इसके पीछे कारण है कि इस बार बारिश आप देखिए, अभी बारिश ने काफ़ी फेवरेबल उनको क्लाइमेट दे दिया है, जिसके वजह से क्या है कि खरपतवार ज़्यादा उग जाते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो आप जो कह रहे हैं चौड़ी पत्ती वाले, जो अब, अब आपने कौन सी फसल लगाई है इसके बारे में तो बताया नहीं, लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि जैसे कि आपको लगता है कि आपके में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार नहीं है और, और घास वाले अगर हैं तो जाके दुकान से आप ऐसे हर्बिसाइड्स का, जो केमिकल्स का चुनाव करवाएं जो कि ग्रासेस को किल करे।
जी।
उनसे बताइए कि हमारे यहाँ जो है पतली पत्ती वाले ही खरों का ज़्यादा हमारे पास वो हो रहा, जमावड़ा हो रहा है, तो आप उसको दीजिए।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात यह है कि आपका फसल किस अवस्था में भी है। कभी-कभी क्या होता है कि अगर आपकी फसल काफ़ी ऊंचाई तक आ चुकी है तो उतना ज़्यादा ये नुकसानदायक नहीं होते क्योंकि इनका नीचे ये सप्रेस आते हैं। हमेशा फसल में याद रखिएगा 30 से लेके 35 दिन ये जो होती है अर्ली अवस्था,
जी।
जी।
इस अवस्था पे आपको अपने फसल को वीड फ्री रखना होता है।
हम्म हम्म।
उसके बाद अगर ये आते भी हैं तो ये हमारी फसल जो है ऊपर चली जाती है, तो उतना नुकसानदायक नहीं होते।
जी।
लेकिन शुरू की अवस्था में आपको ज़रूर बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है।
जी।
जी और डॉक्टर साहब जैसे कि आपने कहा कि अभी बहुत बारिश हो गई है तो इसलिए उसने फेवरेबल कर दिया है।
हाँ, और दूसरी एक चीज़ और होती है कि जैसे आप जब हर्बिसाइड अप्लाई करते हैं तो बारिश अगर हो गई मान लीजिए तो धुल जाएगा,
जी। जी जी जी। हम्म हम्म। जी। हाँ।
हम्म, हम्म, जी।
ठीक है। तो ये सब बड़ा जब आप केमिकल लाते हैं, अप्लाई करते हैं, तो ज़रा मौसम को भी ध्यान में रखिए कि कहीं ऐसा तो नहीं ना कि अभी दो घंटे बाद तीन घंटे बाद बारिश आ जाएगी।
हम्म हम्म।
फिर कम से कम चौबीस घंटे उसको दीजिए, मतलब वो एब्जॉर्ब हो और वो अच्छे से उसका इफेक्ट दिखे।
हम्म हम्म जी और डॉक्टर
जी।
हम्म
साहब मैं यही चीज़ कह रही थी कि जैसे कि आपने कहा कि क्लाइमेट का भी बहुत असर होता है खरपतवार के जो अगर हम प्रबंधन करते हैं तो किस तरह से किस चीज़ को ध्यान में रखें कि हाँ जैसे कि अभी आपने कहा कि बारिश ना हो जाए उस चीज़ का ध्यान रखें तो ऐसी क्या बारिश है या कौन सी ऐसी परिस्थिति है जो उसको और सपोर्ट कर देती है खरपतवार को ताकि हमारे किसान में तो थोड़ा और सचेत रहना पड़े?
हम्म देखिए, मेरा कहना यही है कि जो ये बारिश है ना, वनस्पति आप देखेंगे उन स्थानों पर ज़्यादा उगते हैं जहाँ पर बारिश बड़ी अच्छी होती है।
हम्म। जी।
जैसे आप केरला चले जाएं, अंडमान चले जाएं, कोस्टल एरिया में जाएं, खूब वनस्पतियों का लक्ष्य होता है।
हम्म।
इसी तरह से हमारे इस, इस एरिया में जो बरसात का समय है वही एक समय क्या होता है बहुत फेवरेबल होता है। इसलिए इस टाइम पर वीड को कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल है। लेकिन उसके लिए एक हो सकता है कि आप क्या करें, सही टाइम पर बुआई करें। सही टाइम पर अगर बुआई करेंगे तो आपका क्या होगा कि जैसे अमूमन अगर कुछ जो लोग धान सीधी, जैसा मैंने बोला ना, सीधी बुआई अगर करता है तो बहुत नुकसान होता है।
हाँ हाँ हाँ। जी।
तो वैसी स्थिति में आपके जून का पहला जो वीक है उस टाइम पे किसी तरह से भी किसी हालत में भी आप बुआई कर दीजिए, क्योंकि जैसे जुलाई आ जाता है बारिश बहुत हो, तेज होने लगती है और अगर आपने लेट किया है तो जमने में तब तक उससे पहले आपका वीड आपको कवर कर लेगा,
हम्म हम्म।
जी।
ठीक है। तो इस तरह की छोटी छोटी बातें हैं, कभी कभी हमें ध्यान देनी पड़ती हैं,
जी।
हम्म हम्म।
कब हमें सही टाइम पर बुआई नहीं करते, ये भी बहुत इम्पैक्ट डालता है इन सब
जी
हाँ हाँ बिल्कुल
चीज़ों का।
जी जी।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने खरपतवार की बात की, उसके अलग अलग पहलुओं पर आप बात कर रहे हैं, तो अभी जैसे खरीफ की जो सबसे मुख्य फसल है वो धान, और इस वक्त खेतों में धान खड़ी है, तो धान में जो खरपतवार होता है वो कौन सा होता है?
देखिए, मेनली धान में अगर देखेंगे खरपतवार तो एक तो इकाइनोक्लोआ कोलना, एक वाइल्ड राइस बोलते हैं, और सावा,
हम्म,
हम्म हम्म।
ये तरह जो एकदम धान की तरह ही क्या होता है वो दिखता है, लेकिन अब जैसे जैसे बड़ी अवस्था में धान आएगा तो उसमें थोड़े पुष्प आने स्टार्ट होते हैं, उसकी जो पत्तियां थोड़ी सी पीली होती हैं, मतलब उतना रंग वो नहीं होता है धान की तरह, धान काफ़ी गहरा हरा होता है और वो थोड़ा पीला वो दिख जाता है, ठीक है।
जी।
जी।
तो और या तो उसमें एक ऐसी पुष्प आना स्टार्ट हो जाएंगी जिससे आप पहचान कर सकते हैं, तो वो एक बहुत मुख्य वीड है जो इसके साथ आता है।
हम्म हम्म हम्म।
उसके अलावा भी लेप्टोक्लोवा चाइनेंसिस है जो आता है, ठीक है। इसमें भी जैसे अब बड़ा होगा तो उसमें फूल आने स्टार्ट होते हैं एक तरह से, ठीक है, तो वो आप उसको पहचान सकते हैं।
उसके बाद एक चौड़ी पत्ती में इक्लिप्टा एल्बा आता है, उसको क्या कहते हैं, एक मोथा, मोथा भी देखेंगे आप, मोथा की दो तीन प्रजातियां होती हैं, भी कहीं कहीं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है।
जी, जी।
दूब घास है आपको देखने को। ये सब जो मुख्य क्या कहते हैं कि खरपतवार आपको धान के खेत में आपको दिखेंगे।
खरपतवार।
कंटिन्यू।
डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने धान की फसल के बारे में आप बता रहे थे कि धान की फसल में जो खरपतवार होते हैं, इसी तरह जो हमारी दलहनी फसलें हैं उसमें कौन-कौन से इस वक्त खरपतवार देखे जा रहे हैं और उस उसके बारे में बताइए।
देखिए, जो दलहनी फसलें हैं इनमें लगभग में जो सीजन होता है ना, वो लगभग में आपको वीड जो है, एक जो खरीफ के वीड होते हैं ना, वो लगभग में वही होते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
कुछ वीड जैसे हमने बोला धान में कि जंगली राइस है, ये दिखने को मिल जाएगा, तो लेकिन देखेंगे अगर पल्सेज में चौड़ी पत्ती के ट्राइंथिमा है, क्लिप्टा एल्बा है, ठीक है, इवन आपका दूबा घास है, इकाइनोकोलोना भी दिख सकता है, उसमें भी दिख।
जी। हम्म, जी।
पल्स का जो ड्रॉबैक है वो यही है कि हम खरपतवार सही से मैनेज नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हमारी खरीफ पल्सेस का जो प्रोडक्शन है ना वो कम होता है।
हम्म, हम्म।
ठीक है, तो हमारा किसान भाइयों से हमेशा ये एक बहुत ही विनम्र निवेदन होगा कि जब भी आप पल्स उगाते हैं तो टाइम ऑफ सोइंग मैंने जैसे बताया आपको, आप पहले फिक्स कर लें कौन सी आप जैसे अरहर लगा रहे हैं, उड़द लगा रहे हैं, मूंग लगा रहे हैं, क्या लगा रहे हैं, आप टाइम ऑफ सोइंग बहुत ध्यान से रखें।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
और अर्ली अवस्था पे सोइंग के बाद एक पेंडामेथिलिन बहुत अच्छी दवा आती है, प्री इमरजेंस जिसको बोलते हैं, सोइंग कीजिए, एक से दो दिन बाद स्प्रे कर दीजिए, ठीक है, एक किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से।
हम्म, हम्म। जी, जी।
उसके बाद एक जो पोस्ट इमरजेंट इमेजाथा पायर, एक पोस्ट इमरजेंस पल्स के लिए एक अच्छी हर्बिसाइड है, उसको भी हम आप पल्स में यूज कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस तरह से आप प्री इमरजेंस जो अभी जमने वाले होंगे सीड के साथ, पल्स के साथ, जो वीड, वो वहाँ सप्रेस हो जाएंगे, और जो रुक गए, मान लीजिए कुछ ऐसे हैं, तो इमेजता पायर जो मैंने बताया पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड पंद्रह से बीस दिन बाद जिसको हम स्प्रे करते हैं, उससे ये क्या होंगे, जो बाद में आने वाले थे वो भी कंट्रोल हो जाएंगे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और उसके बाद भी अगर कुछ चीज़ें रह जाती हैं तो एक आध निराई गुड़ाई जरूर कर दें।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
कुल मिला के पैंतीस दिन की अवस्था में आपको पल्स को अच्छे से वीड फ्री रखना ही रखना है, अगर आप चाहते हैं पल्स अच्छी पैदावार आ पाए तो।
जी, जी। बिल्कुल, हमारे किसान मित्र यही चाहते हैं कि उनकी जो पल्सेस है, जिन जितनी दालें हैं वो काफ़ी अच्छे से फले फूले, काफ़ी अच्छे से उसमें जो दाने हैं वो आए। डॉक्टर साहब एक कॉलर जुड़े हैं, कोशिश करते हैं उनसे बात हो जाए। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार मैम।
जी स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए अपना प्लीज़।
नमस्ते, जाकिर हुसैन बात कर रहा हूँ, ग्राम चहल से मैम।
जी बताइए, पूछिए क्या प्रश्न है आपका।
मेरा डॉक्टर साहब से सवाल ये है कि मैं बाजरे के लिए बोल रहा हूँ। बाजरे में ज़्यादा बहुत ज़्यादा खरपतवार है और उसमें दवाई भी सौ बार लगा दी, लेकिन चौड़ी पत्ती वाले जो वो होते हैं खरपतवार वो तो मर जाते हैं, जो पतली पत्ती वाले होते हैं जैसे दूब वगैरह मोसर वगैरह वो तो जी सर मरते ही नहीं।
जब आपने बुआई किया था, बुआई करने के बाद आपने डाला था दवा?
नहीं, उस टाइम तो नहीं डाला, जब जैसे जिनका बाजरा हो गए उसमें जब वो दिखाई देने लगा तो खरपतवार जब डाली।
देखिए, तो अब तो हो चुका जो चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको। अगली बार जब आप बाजरा लीजिएगा, ठीक है, तो एक प्री इमरजेंस एट्राजीन आती है, एट्राजीन प्री इमरजेंस हर्बिसाइड है। बाजरा की बुआई आज अगर आपने कर दिया तो कल या परसों, समझ गए ना, इसकी स्प्रे करवा दीजिएगा।
जी।
तो जिससे क्या है, चौड़ी पत्ती वाले और आपके जो पतली पत्ती वाले जो भी खरपतवार हैं वो नहीं आएंगे। बाद की अवस्था में क्या होता है, बाजरा एक बहुत बड़ी फसल होती है, इसकी हाइट ज़्यादा होती है, तो फिर क्या होता है कि चौड़ी पत्ती वालों पर तो असर करता होगा, लेकिन जो पतली पत्ती वाले हैं उन पे इन, इसका असर कम होता है। तो इसलिए इस अवस्था में मैं अब कह पाना हाथ से ही आपके निराई गुड़ाई के एक ऑप्शन है। तो आप देख लीजिए, ग्रेन पर्पस से आपने, दाने के पर्पस से आपने बाजरा उगाया है या मतलब चारे के पर्पस से उगाया है।
हम्म हम्म। किस वजह से? हम्म
तो अगर दाने के पर्पस से आया तो अब हाथ से ही निराई गुड़ाई देख लीजिए, अगर कर करवा सकते हैं तो करवा लीजिए।
हम्म
वैसे भी ये एक चौड़ी कहते हैं उसमें रो में उगने वाली फसल है, ठीक है।
जी।
तो हमें ये नहीं पता अभी किस स्टेज पर है आपकी जो फसल है।
हम्म हम्म
अगर बढ़ चुकी है और खरपतवार नीचे है तो ज़्यादा वरी होने की बात नहीं है, क्योंकि आपकी फसल अगर अगर ऊपर है, हाइट में ऊपर है, खरपतवार नीचे है, तो उतना ज़्यादा नुकसान ये नहीं करेंगे, ठीक है।
हम्म जी।
लेकिन भविष्य में जो मैंने बताया उस
एक और कॉल
हम्म हम्म।
पर ध्यान दीजिएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। डॉक्टर साहब एक और कॉलर जुड़े उनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार जी सभी को।
जी नाम बताइए सर और प्रश्न भी पूछिए अपना।
ये दिल्ली से जी बाजितपुर गांव राजवीर से।
जी पूछिए प्रश्न अपना।
ये डॉक्टर साहब धानों में सफेद झंडा आ रहा है, उसके अंदर कीड़ा वो काट देता अंदर से, कैसे मरेगा?
वैसे विषय तो आज का खरपतवार है, लेकिन मैं बता दूं आपका सफ़ेद डंडा बनने का कारण यह है कि स्टेम बोरर लगना स्टार्ट हो चुका है, जो आपकी स्टेम को, आपकी तना है उसको काट रहा है, जिसकी वजह से वो आपका सफ़ेद बन रहा है। तो आप अपने पास के किसी भी जो केमिकल की दुकान है या कोई सलाहकार है जहाँ पर आप जाइए, उसको बताइए, निश्चित तौर पे वो उसका सुझाव कोई केमिकल, सूटेबल केमिकल देगा।
जी साथियों आपको बता दें आज हम बात कर रहे हैं खरीफ फसलों में आप किस तरह से खरपतवार प्रबंधन कर सकते हैं और अपनी फसलों को एक उन्नत दिशा दिखा सकते हैं। हमारे फ़ोन नंबर्स हैं शून्य एक एक दिल्ली का एसटीडी कोड दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक। इसके अलावा एक और फ़ोन नंबर है दो तीन चार दो एक शून्य आठ तीन। एक फ़ोन कॉल जी जी बिल्कुल एक और कॉलर है जुड़ जाते हैं इनसे, उसके बाद हमें अभी ब्रेक का भी समय हो रहा है।
और आरती, जैसे ही आपने नंबर बोला और देखिए एक और हमारे साथ किसान भाई जुड़ गए
हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
आप अपना नाम बताइए, आप कहाँ से बोल रहे
रामफल बोल रहा हूँ जी, जिला बागपत खेकड़ा।
हैं? रामफल जी, अपना सवाल पूछिए।
मेरा सवाल ये है जी साहब, मैंने उसमें तोरी बोई हुई है।
तोरई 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 हाँ, हाँ बताइए।
हाँ जी, हाँ जी। तो उसमें तारका सुपर की स्प्रे करी थी मैंने।
किस चीज़ के लिए?
खरपतवार के लिए।
अच्छा।
तो थोड़ी दबाव मान दी है थोड़ी।
देखिए क्या है कि कभी कभी हम जब हर्बिसाइड डालते हैं, केमिकल डालते हैं, तो इसका असर आपके फसल पे भी पड़ता है। इसलिए हमेशा याद रखिएगा किस अवस्था में डालना है, किस डोज में डालना है, इन सब चीज़ का बहुत विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि जिस तरह से ये नो डाउट खरपतवार को तो मारता है, लेकिन कुछ अवस्था के लिए ये क्या करता है, आपकी जो मुख्य फसल है उसके भी ग्रोथ को कभी-कभी ये थोड़ा येलो कर देगा या थोड़ा सा कम ग्रोथ होगा, बढ़वार होगा।
हम्म।
तो ये अमूमन होता है। तो इस पे आप जो केमिकल यूज किए थे उसका डोज और क्या टाइमिंग सही था, इस पे भी जरा आप चिंतन कर लीजिएगा।
जी, और साथियों अब समय एक छोटे से अंतराल का, आइए मिलेंगे अंतराल के बाद।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं 18 से 40 वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना, अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाए, कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा।
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान। अब आपकी है बारी।
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण।
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय।
साथियों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का कार्यक्रम किसान की बात में। आज हम बात करें खरीफ फसलों में खरपतवार प्रबंधन आप किस तरह से कर सकते हैं। और डॉक्टर साहब, थोड़े समय पहले भी हम धान की बात कर रहे थे। धान में और कुछ क्या ऐसे खरपतवार है जिनसे हमारे धान की जो खेती वो प्रभावित हो सकती है और उसका बचाव करना बहुत ज़रूरी है?
जैसे हमने बताया कि पहले भी जो सीधी बुआई, जो धान की सीधी बुआई है, और ऐसे क्षेत्र जो धान की उचली स्थान पर थोड़ा नीचे वाले, जैसे लोअर गैंगेटिक प्लेन बोलते हैं, जो कि हमारा ईस्टर्न उत्तर प्रदेश है, बिहार है, वेस्ट बंगाल है, तो वहाँ पर क्या है, पानी की बहुत ज़्यादा लगाव होती है।
जी। हम्म
लेकिन कुछ ऐसे स्थान भी हैं जहाँ पर किसान भाई धान उगाते हैं और पानी खेत में उतना ज़्यादा नहीं लगता, ठीक है।
हम्म
तो जो ऐसी ज़मीनें हैं वहाँ पर खरपतवार बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो ऐसे कहीं कहीं पर हम सीधी बुआई भी करते हैं। तो सीधी बुआई में जैसे मैंने बताया था कि 80 से 90 प्रतिशत तक जो है खरपतवार नुकसान कर जाता है।
हम्म हम्म
तो हमें उन किसानों को ये बताना होगा कि जैसे आप बुआई जो है, अगर आप सीधी बुआई करना चाहते हैं तो याद रखिएगा बुआई का टाइम बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रखता है।
जी।
जून का पहला वीक तक आप बुआई कर दीजिए, क्योंकि उस टाइम पर उतनी बारिश नहीं होती। तो क्या होता है, जो वीड का लक्स फ्लश है वो अभी जल्दी नहीं आता, ठीक है।
हम्म जी।
और उस अवस्था में जब आपका कम से कम दो से तीन पत्तियों में आपका धान आ जाता है, तब बारिश पूरी अच्छी अवस्था से स्टार्ट हो जाती है आना। तब अगर वीड आना भी चाहेगा तब तक धान ऊपर की तरफ बढ़ जाता है। दूसरी, कभी भी बुआई के बाद जैसे मैंने बताया था, प्री इमरजेंस हर्बिसाइड का छिड़काव करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है।
हम्म
प्री इमरजेंस में जैसे हम चाहे पेंडामेथलीन है, प्रेटिलाक्लोर है, इन सबको हम छिड़काव कर सकते हैं, जिससे कि अर्ली अवस्था वाले ही वीड हैं जो सप्रेस हो जाएंगे। उसके बाद 20 से 25 दिन की जो अवस्था होती है, 20 दिन बाद उस टाइम पर एक बिस्बारी बैग सोडियम आती है, ठीक है, नोमनी गोल्ड जो नाम की दवा है, ये भी बहुत कारगर होती है, जिसको कर देंगे।
जी।
तो इस तरह से अगर आप अडॉप्ट करते हैं तो जो आपका 30 से 35 दिन है जो वो वीड फ्री हो जाने से आप डीएसआर से भी कम पानी लगे, जो कहा जाता है कि 30 से 33 परसेंट करीबन 34 परसेंट पानी कम खाता है जो ट्रांसप्लांटेड से। इस पर अभी हर कोई बहुत प्रयास भी कर रहा है, गवर्नमेंट का भी फोकस है कि इस पे किया जाए। तो वैसे आप इस तरह से अगर लाते हैं, प्रयोग करते हैं, तो आप डीएसआर सीधी बुआई से भी अच्छी उपज ले सकते हैं, ठीक है।
जी। तो डॉक्टर साहब, ये तो बात हुई धान की।
हम्म
अगर हम बात करें जो खरीफ में एक मक्की की फसल भी है, तो उसमें किस तरह के खरपतवार होते हैं और उसमें किस तरह से रोकथाम करनी चाहिए?
हम्म मक्का का देखेंगे जो सबसे बड़ी समस्या है खरपतवारों की, जो अर्ली अवस्था पे अगर है तो वो जब छोटा मक्का रहता है तो उस टाइम पर अगर खरपतवार है तो वो नुकसान ज़्यादा करेगा।
जी।
तो उसके लिए मैं बता दूं, एट्राजीन जो दवा है जो इसके मेज के लिए ही है, प्री इमरजेंस मैं अगेन कहना चाहता हूँ, उनको छिड़काव करें।
हम्म
और जब अगर अर्ली बाद की अवस्था पे आठ लीफ के करीबन जब मक्के में आ जाए, एक टेम्बोट्रियान आजकल आ चुकी है हर्बिसाइड, जो पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड है, जब मक्के में आठ लीफ के करीबन आ जाए तो ये टेम्बोट्रियान का अगर छिड़काव कर देते हैं तो मक्का प्रभावित नहीं होता और पूरे वीड जो है, चाहे ग्रास हो और चाहे चौड़ी पत्ती वाले हैं, वो मर जाते हैं, पीला होकर सफ़ेद हो जाएंगे और पूरा इसका इफेक्ट अच्छा दिखता है।
जी। हम्म हम्म। जी।
ठीक है, अगर आपके पास लोकल मैनुअल लेबर हैं तो भी आप उसको जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको केमिकल यूज करना है तो आप इन केमिकल का चुनाव कर सकते हैं।
जी। और डॉक्टर साहब, अगर किसी ने नर्सरी लगाने की तैयारी कर रहे हैं कोई किसी भी खरीफ फसल के लिए, तो उस समय पे क्या मुख्य सावधानी बरते वो ताकि खरपतवार से बचाव काफ़ी हद तक हो जाए?
जैसे नर्सरी में हमेशा भी छोटी एरिया होती है तो मैं हमेशा रिकमेंड करूंगा, पहले तो अगर कोशिश करें कि नर्सरी में नर्सरी में खरपतवार हाथों से मेंटेन किया जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी एरिया कम होता है, ठीक है, डेंसिटी ज़्यादा होती है।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
और नर्सरी कभी चौड़ी मत कीजिए, डेढ़ से दो मीटर की नर्सरी की लंबाई कितना भी रख लीजिए, लेकिन चौड़ाई कम रखिए, जिससे क्या होगा कि आप साइड में बैठ के आराम से जो भी वीड्स निकलते हैं और एरिया कम रिक्वायर्ड होती है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ।
अगर हम धान की बात करें, one by ten area required है। अगर दस हज़ार स्क्वायर मीटर का फील्ड है तो उसके लिए हज़ार स्क्वायर मीटर के करीबन ही फील्ड में आपका हो जाएगा, दस परसेंट में ही।
हम्म हम्म जी।
डॉक्टर साहब, एक बात जो बड़ी अहम बात है, जो खरपतवार नाशी दवा का जब हम छिड़काव करते हैं तो क्या क्या मुख्य सावधानियां बरतनी चाहिए?
और थोड़ा जल्दी से जवाब चाहेंगे डॉक्टर साहब।
जा तो इसके लिए सबसे बड़ा मुख्य सावधानी ये है कि टाइमिंग, आप जो हर्बिसाइड्स है उसका डोज को अच्छी तरह से, ये ना कहीं ओवरडोज दे दें। दूसरी बात, हवा का दिशा, हवा अगर जैसे अभी कुछ किसानों ने बोला था कि हमारा हर्बिसाइड काम नहीं कर रहा है, तो बारिश का ऐसा तो नहीं कि बार अभी दो तीन घंटे बाद बारिश हो जाएगी, हवा बहुत तेज़ चलना, ये सब नहीं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और प्रॉपर ग्लव्स और मास्क लगा के करें जिससे कि इनहेल भी ना हो, और जो भी गाइडलाइंस उस हर्बिसाइड के बॉक्स पे होती है उसको थोड़ा एक बार पढ़ लें।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो ये सब है चीज़ें, अगर देंगे तो डेफिनेटली बचकर।
जी जी जी। जी डॉक्टर साहब, हमें पता है आप बहुत जानकारी देना चाहते हैं, लेकिन समय अब नहीं बचा है, तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद आपका भी, आपने हमें अवसर दिया।
साथियों, आज के कार्यक्रम से मिली जानकारी को पूरा पूरा उपयोग कीजिएगा। फिलहाल आज के कार्यक्रम किसान की बात से मैं आरती आपसे विदा लेते हैं।
मैं रजनीश नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।